आपको ऐसा लगे कि मैं बहुत हताश हो चुकी हूँ बिमारी समाप्त नहीं हो रही या मेरा दुख या मेरी तकलीफ है समाप्त नहीं हो रही है कश्ट मेरे मिटी नहीं नहीं दुख मेरे समाप्त ही नहीं तब बेल पत्री के जो बीच वाली पत्ती होती है और उस पत्ति के नीचे दो पत्ति हैं, बहुत ध्याम से देखिएगा और समझ जिसे ये बीच वाली पत्ति है और उसके नीचे दो पत्ति है, इसके मत्य में जो डंडी है, बैल पत्ति के और ये दो पत्ति के बीच में जो डंडी रहती है, समझते है न सब लग, समझ रहा है ना बेल पत्री की बड़ी पत्ती पहले नंबर की पत्ती और उसके नीचे की दो पत्ती उसके बीच की जो टंडी होती है इस टंडी में चंदन का लेपन करकर ये बीच की जो भागे टंडी है उसमें ये देखिए ये तो दो पत्ती हो गई एक ये पत्ती हो गई अब ये जो बीच का भाग है, सब लोगों को देख रहे होंगे, तो बीच का जो ये भाग है, इस बीच के भाग पर चंदन का लेपन करते हैं, साथ दाने चावल के लेकर, जब तुम्हें लग रहा है कि ये बिमारी समापती नहीं हो रही, पकड़ के बेट गई ये तो करें, या कोई ऐसी बात है कि आदालत में कोई केस चल रहा है या परशासनि कोई तकलीफ हा रही है, या अपने घर में कोई वेपार से जुड़ी होई या कोई धन से जुड़ी होई कोई प्राब्लम है और वो समापती नहीं हो, बहुत बहुत आप लोगों नहीं कर लिया, तब ये बेलपत्री ये बेलपत्री इसकी मद्द की जो दंडी है इस मद्द की दंडी में चन्नल लगाकर साथ नने चावल के लेकर आप जब द्वार में से मंदिर के अंदर प्रविश करते हैं जैसे मंदिर का मुख्यद्वार है मुख्य द्वार से मतलब संकर जी को जब जल चड़ाने के लिए हम लोग अंदर जाते है उसके पहले नंदी आ जाता है नंदी के भी पहले का जो दर्वाजा मंदिर का मुख्य द्वार उसको समझे अंदर प्रवेश करते हैं उसके पहले चन्न लगी हुई बेलपत्र और साथ दाने चावल के हाथ में लेकर नंदी के सीधे हाथ की और से मतलब आपका भी सीधा हाथ है तो नंदी का भी सीधे हाथ की और से आप नंदी के कानों में अपनी बात को कहकर ये बेलपत्री और साथ दाने चावल के ओम नमस शिवाय बोलक कर डंडी का मुख असुक सुंदरी की ओर हो और शिविलिंग पर उसको समर्पित कर दो चावल के दाने के साथ केवल दो या तीन सोंबार आप करेंगे दीरे दीरे रोग में दवाई लगना प्रारंब हो जाएगी और रोग समाप्ती पर जाएगा और आपका कारे भी सब्सक् एंसुमा